हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे आपके राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 यानी कि एनसीएफ 2005 के बारे में। वैसे मैं आपको चैप्टर वाइज काफ़ी एनसीएफ करवा चुका हूं, जैसे कि मैथ्स में, हिंदी में आपको एनसीएफ यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा करवा चुका हूं, लेकिन वो सब्जेक्ट वाइज का था, मतलब हिंदी और मैथ्स का था। आज हम जो जो बात करेंगे वो मेन जो आपका एनसीएफ बनाया गया था, मतलब किसने बनाया था, कब शुरुआत की गई थी और उसमें मुख्य सिफारिशें, इंपॉर्टेंट टर्म्स कौन से हैं, उनके बारे में बात करेंगे। और उससे रिलेटेड वीडियो के एंड में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दे रखे हैं मैंने आपको कि कई बार वो क्वेश्चंस आपके Exams में पूछे जा चुके हैं, तो आपको पता चल जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगी किस प्रकार के क्वेश्चंस यहाँ से आपके पूछे जाते हैं। ओके, तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे एनसीएफ 2005 के बारे में। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का अपना टॉपिक लिख लीजिए, क्या है आज का हमारा टॉपिक? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005, जिसे इंग्लिश में शॉर्ट फॉर्म में एनसीएफ 2005 भी कहा जाता है। पहला क्वेश्चन आपका कई बार पूछा जा चुका है कि एनसीएफ 2005 की फुल फॉर्म बताइए। तो ध्यान रखिएगा, इसको इंग्लिश में नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 और हिंदी में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005। किसी में भी आप ध्यान रख सकते हो, आपका जो एग्जाम आएगा वो बाइलिंगुअल होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश आपको दोनों देखने को मिलेंगे। तो किसी को भी आप जिसमें आपका सुविधा लगती है आपको, उसमें आप इस चीज को ध्यान रख सकते हो। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं कि किसके सिफारिश पर बनाया गया था और किसने ये बनाया गया था। बेसिक इंफॉर्मेशन है, उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट बारे में बात करेंगे। ओके, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि शिक्षा से संबंधित सबसे नवीनतम दस्तावेज जो है वो आपका एनसीएफ 2005 ही है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद अब तक कोई फ्रेमवर्क नहीं बना है, तो सबसे नवीनतम जो दस्तावेज है वो कौन सा है? एनसीएफ 2005 ही है, जो कि किसके अनुशासन पे कहा गया था, बनाया गया था? तो एचआरडी, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जो होता है आपका मानव अधिकार, उनके द्वारा ये बनवाने की तैयारी के लिए अनुशासन दिया गया था। और किसने तैयार किया था ये? तो ये तैयार किया था आपका प्रोफेसर यशपाल ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि कहा गया था, अनुशंसा की गई थी इसको एचआरडी मिनिस्ट्री ने और तैयार किया गया था प्रोफेसर यशपाल ने। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी कि टैगलाइन क्या है, तो ध्यान रखिएगा प्रोफेसर यशपाल ने कहा था कि जो शिक्षा होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, बिना बोझ की शिक्षा होनी चाहिए, मतलब आपका लर्निंग विदाउट बर्डन इन्होंने कहा था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। टैगलाइन क्या थी इनकी? बिना बोझ के शिक्षा, लर्निंग विदाउट बर्डन। जैसे कि आपका जब मैं शिक्षा समिति पढ़ाऊंगा मैं आपको, उसमें आपका यशपाल कमेटीज भी आता है, उसमें कहा था कि बच्चों का इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट कर रखा था एक से लेकर तीसरी तक, तीसरी से छठी तक, छठी से आठवीं तक और आठवीं से आगे जो बस्ते इन्होंने इन्वॉल्व कर रखे थे वो दो, तीन, चार और छह किलो के बांट रखे थे। इन्होंने ही कहा था कि जो बच्चे के बैग होते हैं वो एक स्कूल की प्रॉपर्टी की तरह ही रखने चाहिए। जैसे स्कूल में डेस्क होते हैं, ब्लैक बोर्ड होते हैं, लैब्स होती हैं, वो सारी की सारी चीजें स्कूल में ही रखी जाती हैं। उसी प्रकार से जो बच्चे का बस्ता होता है वो भी एक स्कूल की प्रॉपर्टी की तरह तरह ही रखनी चाहिए, स्कूल में ही रखनी चाहिए, बच्चा बार-बार लाने ले जाने की उसको तकलीफ नहीं रखनी चाहिए। इसलिए इस शिक्षा का नाम भी रखा गया था, जो उद्देश्य रखा गया था वो क्या रखा गया था, बिना बोझ के शिक्षा रखा गया था। ओके, तो ये कुछ आपकी बेसिक इंफॉर्मेशन थी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क से। अब यहां से कुछ मुख्य उद्देश्य के बारे में बात कर लेते हैं जहां से आपके क्वेश्चंस बार-बार पूछे जाते हैं। तो पॉइंट लिख लीजिए इनकी कुछ अन्य सिफारिशें, जैसे कि वैसे शिक्षण विधियों का इस्तेमाल करें जो ज्ञात से अज्ञात की ओर ले जाएं। ध्यान रखिएगा, जब भी हमें पढ़ाना हो बच्चों को, हमें उस प्रकार की टीचिंग मेथड का इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें बच्चे के अंदर ज्ञात से अज्ञात की ओर ले जाया जाए। मतलब बच्चों को पहले वो सारी चीजें बताया जाए जो बच्चों को पता हो और धीरे-धीरे उन तरफ ले जाया जाए जो बच्चे को नहीं पता हो। इससे क्या होगा, तो इससे बच्चे के अंदर रुचि विकसित होगी पढ़ने लिखने में और बच्चे ना चाहते हुए भी उसमें इंटरेस्ट उत्पन्न होगा, क्योंकि उनको जो चीजें पता होंगी उनके बारे में बताओगे तो बच्चे को अच्छा लगता है, क्यूरियोसिटी जागती है और धीरे-धीरे हमें उन उस तरफ ले जाना है जिस तरफ बच्चे को नहीं पता है। तो हमेशा आप ध्यान रखिएगा लर्निंग बाय डूइंग पर या फिर प्लेवे मेथड का इस्तेमाल करना है बच्चे को सीखने सिखाने की प्रक्रिया में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट आपका कि पाठ्यपुस्तक की सूचनाओं को ज्ञान ना माना जाए। ध्यान रखिएगा, अखबार से, टेलीविजन से, पुस्तकों से जो भी आप पढ़ रहे हो केवल सूचनाएं हैं, उसको कभी भी ज्ञान नहीं समझना चाहिए। आप जो पढ़ रहे हो आपको वो सूचना मिल रही है, अगर दूसरा व्यक्ति भी पढ़ता तो उसको भी वो सूचना मिलती है। ध्यान रखिएगा, एनसीएफ ने यही कहा है कि बच्चा जो भी पढ़ रहा है, जो भी देख रहा है, जो भी समझ रहा है, वो केवल एक सूचना है, उसको ज्ञान समझने की वो गलती ना करे। ओके, नेक्स्ट है, मोटी मोटी पुस्तकें विद्यालयों की असफलता दिखलाती है। ध्यान रखिएगा, अगर किसी विद्यालय में मोटी मोटी पुस्तकें हैं, इसका मतलब है कि उस विद्यालय में या तो टीचर कैपेबल नहीं है या फिर वो सही तरीके से अपनी बातों को विस्तारित रूप से बच्चों को बता नहीं पा रहा है। मोटी मोटी किताबों का तो यही आपका यहाँ पर यही अंतर है ना। देखो, टीचर हमें कैसे रखने हैं, एज ए कैपेबल टीचर रखने हैं जो कि बच्चों को पढ़ाने में, उनकी रुचि उत्पन्न करने में, उसको जागरूकता बढ़ाने में, उनकी जिज्ञासा बढ़ाने में कार्य करे। मोटी मोटी किताबें तो यही दर्शाएंगी ना कि टीचर सही से नहीं पढ़ा रहा, इसलिए किताबें मोटी मोटी इस्तेमाल करी जा रही हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, शुरुआत में ही नैतिक शिक्षा का ज्ञान देना। अब ये नैतिक शिक्षा क्या होती है, तो ध्यान रखिएगा, बच्चे के अंदर सहायता लेना देना, बच्चे के अंदर बड़ों का सम्मान करना, छोटों का आदर करना, अपनी ईमानदारी उनके अंदर जागरूक करना, दूसरों की सहायता करना, ये सारी की सारी चीजें कहाँ जाती हैं, वो आपके नैतिक विकास के अंदर आती हैं। ओके, तो बच्चे को जो शिक्षा देनी चाहिए नैतिक ज्ञान की, वो कब से देनी चाहिए, शुरुआत से ही देनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट है, भाषण देकर नहीं, उपदेश देकर नहीं, अच्छा वातावरण देकर हमें बच्चों को सारी चीजें सीखने सिखाने में इन्वॉल्व करना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए। अब ये नहीं कि बच्चों को एग्जाम्पल ही देते रहो या फिर भाषण ही देते रहो, हमें उपदेश या भाषण नहीं देना है, वो इस्तेमाल करना है कहीं कहीं जगह पर, लेकिन उसके साथ साथ हमें उस प्रकार का वातावरण भी बच्चे को प्रदान करना है जिस प्रकार की हम उसे चीजें सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, तो एनसीएफ ने साफ कहा है, भाषण देकर नहीं, उपदेश देकर नहीं, अच्छे वातावरण देकर हमें उन्हें शिक्षा के अंदर इन्वॉल्व करना है। ओके, नेक्स्ट है प्रतिस्पर्धा की भावना, यानी कि कंपटीशन की भावना बच्चों के अंदर विकसित करनी है, लेकिन ध्यान रखिएगा सिर्फ भाग लेने के लिए प्रेरित करना है, पुरस्कार जीतने के लिए नहीं। ओके, यहाँ पर कहने का तात्पर्य, यहाँ पर एक शब्द में बात करने की कोशिश करूं तो हेल्थी कंपटीशन का विकास करना है बच्चों के अंदर। बच्चों के अंदर यह भावना विकसित करनी है कि मेन पर्पस हमारा इसके अंदर भाग लेकर कुछ सीखने से है, मेन पर्पस हमारा ये नहीं है कि हम पुरस्कार पे जीते, पुरस्कार के पीछे हम भागते रहें। ओके, हमेशा बच्चे के अंदर प्रतिस्पर्धा की भावना विकसित करनी है, लेकिन हेल्थी कंपटीशन की। ओके, नेक्स्ट है ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना। आपको जो भी चीज सिखाया जा रहा है, जो भी चीज समझाई जा रही है एज ए पाठ्य पुस्तक पाठ्यक्रम के द्वारा, वो वहीं तक ही सीमित ना रहे। वो जो सिखाया जा रहा है उसको बाहरी दुनिया से जोड़ते हुए बच्चों को नई नई चीजें सिखानी चाहिए। जैसे कि आप सभी को पता है, गवर्नमेंट के द्वारा भी कहा है कि बच्चों को शैक्षिक भ्रमण पर ले जाया जाए। वो शैक्षिक भ्रमण किस लिए ले जाया जा रहा है? क्योंकि बच्चा जो है, जो वो सीख रहा है, वो अपनी चीजों को बाहरी दुनिया से जोड़ सके, बाहरी जगत से जोड़ सके। इसलिए जो बच्चे का स्कूली ज्ञान होता है वो बाहरी दुनिया से भी जोड़कर बच्चे के साथ कोरिलेट करके उसको सिखाया जाना चाहिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है कि रटने की विधि को प्रोत्साहित करना। ध्यान रखिएगा, बच्चे को हमें सिखाना है, समझाना है, उसका अधिगम करना है, कभी भी उसको रटवाना नहीं है। रोट लर्निंग पर हमें कभी भी फोकस नहीं करना है। ओके, कहीं पर भी आपको याद करने, रटने की परिभाषा को रटने की बात आ जाए तो वो एनसीएफ कभी भी उसका क्या करता है, समर्थन नहीं करता है। नेक्स्ट पॉइंट है पाठ्य पुस्तक, पाठ्यक्रम या फिर आपका पाठ्यचर्या जो होना चाहिए वो पाठ्यक्रम केंद्रित ना हो। मतलब आप केवल जो आपका सिलेबस है, आपका जो पूरा पाठ्य पुस्तक है, वहीं तक ही आपको सीमित नहीं रहना है, उससे बाहर भी निकलना है। एनसीएफ ने कहा है कि जैसे कि कलाकृति, संगीत, डांस, अन्य प्रकार के जो विषय हैं उन चीजों को भी हमें ऐड करना है। केवल हमारा सिलेबस जो है, जो हमारा पाठ्यक्रम है, वहीं तक ही हमें सीमित नहीं रहना है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि राष्ट्रीय मूल्य के लिए एक आस्थावान विद्यार्थी का निर्माण करना। यानी कि एक टीचर जो होता है वो स्कूल के जो विद्यार्थी है उसको एक ऐसे बच्चे का विकास करना है या फिर ऐसे पूरे के पूरे बच्चे का हमें निर्माण करना है जो राष्ट्र के मूल्य के लिए, उसके आस्थावान के लिए वो अपने दिलों में जगह दे, राष्ट्र को विकसित करने के लिए, अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए क्या करे, हमें उसको प्रेरित करना चाहिए। तो हमें हर एक विद्यार्थी को इस प्रकार से आगे लेकर आना चाहिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, अभिभावकों को शिक्षण गतिविधियों से जोड़ाना जाए। ध्यान रखिएगा, जो टीचर्स होते हैं वो अभिभावक यानी कि जो बच्चे के पेरेंट्स होते हैं उनको भी शिक्षण यानी कि जो आपके टीचिंग मटेरियल्स है, जो आपका शिक्षण गतिविधियां हैं उसमें शामिल करना। जैसे कि पीटी होता है जो आपका, वो किस लिए होता है? वो इसलिए ही होता है कि जो आपका अध्यापक है वो बच्चे के बारे में जान सके कि वो घर पर कैसा है, और जो पेरेंट्स है वो जान सके कि बच्चे का परफॉर्मेंस स्कूल में किस तरह से है। तो दोनों तरीके से सीखने सिखाने में टीचर को भी मदद मिलती है और एज ए पेरेंट्स को भी मदद मिलती है कि हमारा बच्चा किस प्रकार की गति कर रहा है। ओके, तो अभिभावकों को क्या करना चाहिए, शिक्षण गतिविधि में हमें जोड़े रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, और ध्यान रखिएगा बच्चों, मैंने आपको बोला था जो साइकोलॉजी का आपका पीडीएफ है, पूरा का पूरा पीडीएफ आपका तैयार हो चुका है। कुछ मेरे पास अभी आपके आए हैं, तो देखो ये देख सकते हो आपका ये जो पीडीएफ है जो मैंने आपको पूरा का पूरा 44 वीडियो करवाया था, उसमें मैंने दो इंपॉर्टेंट थ्योरी मिस हो गई, एक बच्चे ने मुझे याद दिलवाया, तो वो दो इंपॉर्टेंट थ्योरी भी मैंने इस पीडीएफ के अंदर डाल रखी है और जल्दी उसको वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो देख सकते हो आपका जो पीडीएफ होगा ना पूरा का पूरा इस प्रकार से होगा। अगर ये पूरा का पूरा जो देखा जाए तो वो 167 पेज का ये पीडीएफ है, यानी कि पूरा का पूरा साइकोलॉजी इसमें कंप्लीट है, जो रिवीजन करने के लिए आपकी बहुत मदद करेगा। ओके, तो अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए होगा, ध्यान रखिएगा पीडीएफ पेड है, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो इस नंबर पर आप मुझे क्या कर सकते हो, हमारी टीम को व्हाट्सएप कर सकते हो, आपको वो पीडीएफ के बारे में जानकारी दे देगा कि पीडीएफ आपको कब तक मिल जाएगी। और ध्यान रखिएगा साथ ही साथ में ये पीडीएफ जो होगी वो आपके नंबर, जो सा नंबर आप प्रोवाइड करवाओगे उस नंबर पर आपको दे दी जाएगी, वहां जाकर आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। ओके, कई बच्चे कह रहे थे कि सर एक बार पीडीएफ दिखा दो कैसा है, तो देख सकते हो आप पीडीएफ आपका इस प्रकार का मिलेगा आपको। ओके, चलिए अपने पॉइंट पर आते हैं। क्या है हमारा कि विद्यालय से, और ध्यान रखिएगा इससे पहले जो 11 टॉपिक करवाए हैं मैंने आपको, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट आपको देखने को मिल जाएगा उसकी प्लेलिस्ट, वहां जाकर आप इसके 11 वीडियोस देख सकते हो, जो कि अब आपके यूपी टेट, सी टेट, डीएसएसबी सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस बात को। ओके, तो क्या है आपका नेक्स्ट पॉइंट कि विद्यालय में पुस्तकालय यानी कि जो आपकी लाइब्रेरी है उसकी स्थापना करना और उन्हें पुस्तक चुनने के लिए, किन्हें, बच्चों को अपनी पुस्तक चुनने के लिए उन्हें आज़ादी देना, उन्हें स्वतंत्र रखना कि बच्चे को ये छूट दी जाए कि उसको जोन सी पुस्तक पसंद है वो अपनी पुस्तक चुनकर आराम से उसको पढ़ सकता है। ओके, तो ये बच्चों को छूट देनी चाहिए। हर विद्यालय में एक पुस्तकालय का होना, लाइब्रेरी का होना बहुत आवश्यक है। ओके, और लास्ट पॉइंट आपका, शिक्षकों को शिक्षण से संबंधित जो संसाधन होते हैं वो समय पर पहुंचाने चाहिए। ध्यान रखिएगा मेन पर्पस यहां पर यही है, अगर आपका टीचर कैपेबल है, आपको सारी चीजें जो चाहिए बच्चों को समझाने के लिए, अगर वही समय पर नहीं मिल रही है तो एज ए टीचर भी किस प्रकार से समझा पाएगा। लेकिन साथ ही साथ में ध्यान रखिएगा, अगर कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपके आसपास के वातावरण से चीजों को इकट्ठी करके आप उसको बना सकते हो तो अंशुरचित आप शिक्षण विधियों का इस्तेमाल जरूर कीजिएगा। ओके, बाकी जो संसाधन होंगे एज ए गवर्नमेंट का एक कार्य है कि वो सारी की सारी चीजें समय पर जरूर मिलनी चाहिए। ओके, तो ये एनसीएफ के इंपॉर्टेंट 2005 के अंदर ये बातें की गई थी, ये सारी की सारी सिफारिशें रखी गई थी। ओके, तो ये तो हो गया आपका पूरा का पूरा थियोरेटिकल पोर्शन। चलिए अब यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किस प्रकार के पूछे जाते हैं, थोड़े डीपली क्वेश्चन होंगे, आपको समझने में, आपको आपकी मेमोरी विकसित करने में आपकी मदद करेंगे। ओके, तो उन क्वेश्चन को लगा के देखिएगा अब तक आपको कितना समझ में आया है। तो आज का पहला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 यानी कि एनसीएफ पांच दो हज़ार पांच जो है वो इसकी समझ प्राप्त होती है। तो इससे किस चीज की समझ प्राप्त होती है, यानी कि किस चीज के ऊपर एनसीएफ 2005 फोकस करता है, व्यवहारवाद पर, रचनावाद पर, संज्ञानात्मकवाद पर या मानवतावाद पर। तो ध्यान रखिएगा एनसीएफ 2005 यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 जो है वो रचनावाद यानी कंस्ट्रक्टिविज्म के ऊपर फोकस करता है, यानी कि बच्चा क्या कर सके, सारी की सारी चीजों को खुद प्राप्त कर सके, लर्निंग बाय डूइंग हो सके, अच्छी तरीके से उसको सीख सके, समझ सके। ओके, रटने को प्रोत्साहित नहीं करता, ध्यान रखिएगा रचनावाद के ऊपर वो फोकस करता है। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। और वैसे भी आपका जॉन ड्यूवी ने भी यही कहा था कि लर्निंग बाय डूइंग होना चाहिए, बच्चे का सीखने का जो होना चाहिए वो खुद सीख कर देख करना होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है आपका एनसीएफ 2005 के अनुसार एक शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए। तो एनसीएफ 2005 हो या फिर किसी भी प्रकार से हो, जैसे करिकुलम में ही कहा गया था कि एक शिक्षक जो होता है, एक जो टीचर होता है, वो एज ए मेन प्रोबेबली किस चीज के लिए कार्य करता है, उसकी भूमिका क्या होती है, तो उसकी जो भूमिका होती है एज ए फैसिलिटेटर की भूमिका होती है। पहले यह माना जाता था कि टीचर ही सारी चीजें जो हो रहा है वो बच्चों को बताता है, लेकिन अब यह माना जाता है कि टीचर जो है वो केवल उसको सहारा देने का कार्य करता है, बच्चा शुरू से ही कैपेबल होता है सारी चीजों को सीखने के लिए। तो इसका सही जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा कि एक टीचर जो होता है वो सुविधादाता होता है, फैसिलिटेटर होता है, उसको सुविधा प्रदान करने वाला होता है, बाकी बच्चा जो होता है वो अपने आप ही सारी चीजों को ग्रैब करता है, सीखता है। ओके, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कक्षा में पाठ्यपुस्तक की भूमिका का एक सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो कौन करता है देखते हैं। चलिए, पहला, वह राष्ट्र के एक राज्य में सीखने की एक रूपता बनाए रखते हैं। दूसरा, वह अध्ययन के पाठ्यक्रम के बारे में शिक्षकों और माता-पिता को मार्गदर्शन प्रदान करते हैं। या तीसरा, वह संसाधन भूखे संदर्भ में सबसे आवश्यक शिक्षण साधन बनते हैं। या फिर वह कक्षा के उपलब्ध संसाधन और संदर्भ सामग्री से में से एक है। तो ध्यान रखिएगा जो आपका पाठ्य पुस्तक होता है वो आपके जो संसाधन होते हैं, यानी कि जो आपके कक्षा में पूरा का पूरा संसाधन है, चाहे वो लैब की सारे के सारे बीकर्स हो, टेस्ट ट्यूब्स हो, या आपके कोई भी आपकी लाइब्रेरी हो, क्या क्या है आपके संसाधन है। तो वो संसाधन का क्या है, पाठ्य पुस्तक एक अंग है, एक सामग्री है। ओके, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। ध्यान रखिएगा, पाठ्य पाठ्य पुस्तक होगी या फिर बाल साहित्य होगी या फिर आपके लैब्स हो गए, पाठ्य पुस्तक हो गए या फिर आपका पूरा लाइब्रेरी होगी, वो क्या है, एक हमारा संसाधन है जो बच्चों को सीखने सिखाने में मदद करती है, उसमें से आपकी एक सामग्री है। ओके, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार शिक्षण अपने चरित्र में डैश और डैश है। तो ध्यान रखिएगा एनसीएफ 2005 के अनुसार जो शिक्षण है वो अपने चरित्र में क्या है, तो सक्रिय या सामाजिक, निष्क्रिय या सरल, निष्क्रिय या सामाजिक या सक्रिय या सरल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी सरल क्वेश्चन है। ध्यान रखिएगा जो आपके अनुसार जो शिक्षण होता है, जो आपके चरित्र में होता है, वो आपका सक्रिय और सामाजिक होता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अभी मैंने आपको बताया कि एनसीएफ 2005 के ऊपर क्या रख फोकस करा गया है, रचनावाद के ऊपर, मतलब खुद करके सीखने के ऊपर, जो कहां से आपके मदद मिलती है, आपके आसपास के वातावरण से। तो सामाजिक जो होगा, आसपास का वातावरण हमारा सामाजिक ही होता है और उसमें बच्चा कैसा होता है, खुद करके सीखता है, लर्निंग बाय डूइंग होता है, सक्रिय होता है, एक्टिव होता है, तभी तो वो सारी सारी चीजें सीख पाएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ 2005 का विस्तार करें। ध्यान रखिएगा एनसीएफ 2005 की फुल फॉर्म पूछी गई है, ये तो आप सभी को पता है, आपको मैंने काफी बार पूछा, बताया भी है। तो इन चारों ऑप्शन में से क्या आपका सही आंसर होगा, नीचे लाइव कमेंट में भी लिख के बताइएगा, और ये आपका होमवर्क भी है, नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे लिखकर जरूर बताइएगा कि देखो चारों ऑप्शन कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपके तीनों मैच कर रहे हैं, आपको ऐसे ऑप्शन बिल्कुल देखने को मिलेंगे। तो क्या होगा इसका आंसर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, होमवर्क है ये आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, कई अध्ययनों से पता चला कि द्विभाषीय प्रवीणता का स्तर बढ़ा। तो आपका जो द्विभाषा का इस्तेमाल किया जाता है उसमें जो प्रवीणता का स्तर बढ़ता है वो किस चीज का बढ़ता है? पहला, संज्ञानात्मक विकास का। बिल्कुल, अगर आप दो भाषा का इस्तेमाल करते हो तो आपने सोचने, समझने, तर्क वितर्क करने की शक्ति जो होती है वो विकसित होती है। संज्ञानात्मक विकास तो आपका मानसिक विकास ही होता है। तो आप दो भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सोचने, विचार करने का, तर्क वितर्क करने का आपका विकास वहां पर होगा, इसलिए संज्ञानात्मक विकास तो बिल्कुल सही है। दूसरा, सामाजिक सहिष्णुता। ध्यान रखिएगा सामाजिक विकास जो बोलते हैं वो भी आपका बिल्कुल सही है। देखो आपको भाषा आती है तो आपके अंदर दो भाषा होंगी तो आपके एरिया में जो बोली जाएगी उससे बात से आप आसपास के वातावरण के साथ तो कोरिलेट कर ही सकते हो, लेकिन कहीं आप बाहर जाओगे तो दूसरे भाषा का इस्तेमाल करके आप आसपास में जो समाज होगा उससे भी कोरिलेट कर सकते हो। तो सामाजिक विकास भी होता है, तो सामाजिक विकास भी हो गया, संज्ञानात्मक विकास भी हो गया, और जहां पर संज्ञानात्मक विकास होगा वहां पर विविध प्रकार की सोच तो आपकी विकसित होगी ही होगी। तो ऑप्शन नंबर तीनों के तीनों सही है, तो इस हिसाब से सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ 2005 के अनुसार अंग्रेजी सीखने का उद्देश्य है। तो अंग्रेजी सीखने का उद्देश्य एनसीएफ 2005 ने क्या कहा था? द्विभाषीवाद होना, बहुभाषीवाद होना, सिर्फ अंग्रेजी सीखना या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप एनसीएफ 2005 के अनुसार बात करी जाए, क्योंकि एनसीएफ ने कहा था कि अंग्रेजी सीखना आप सभी के लिए अनिवार्य कर दिया गया था। जो पहले सिखाई जाती थी वो छठी के बाद सिखाई जाती थी, लेकिन अब आपको पहली क्लास से ही सिखाई जाती है। क्यों? क्योंकि बच्चे को बहुभाषीय मतलब आपका मल्टीलिंगुअल, ध्यान रखिएगा द्विभाषीय, बाइलिंगुअल नहीं बनाना होता है। आपकी आपको आपकी मातृभाषा और आप स्कूल में जो सीखते हो वो वाली भाषा, दो भाषा तो आपको ऑलरेडी पहले से ही आती है। जो कि एनसीएफ ने भी कहा है कि बच्चा जब स्कूल में प्रवेश करता है वो बाइलिंगुअल होकर आता है और वहां पर आकर बच्चा क्या कर रहा है, अंग्रेजी सीखने के बाद वो मल्टीलिंगुअल हो रहा है, बहुभाषावाद हो रहा है। ओके, ध्यान रखिएगा, अंग्रेजी सीखने का उद्देश्य एनसीएफ ने यही कहा था कि बच्चे को क्या बनाना है, हमें मल्टीलिंगुअल बनाना है, बहुभाषावाद बनाना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ 2005 कहता है कि बच्चे फेल नहीं होते, वह स्कूल की विफलता का संकेत देते हैं। यानी कि जो आपके स्कूल में बच्चे फेल हो रहे हैं उसके पीछे जो आपका है वो क्या कहा एनसीएफ ने कि वो स्कूल की विफलता है, स्कूल के कारण वो बच्चे फेल हो रहा पा रहे हैं कि बच्चे जो होते हैं वो अध्यापक जो होते हैं वो सही तरीके से बच्चे पढ़ा नहीं पा रहे, उन बच्चों को सही तरीके से समझा नहीं पा रहे, इस कारण जो है वो बच्चे फेल हो जाते हैं। तो इस प्रवृत्ति से आप क्या हो, सहमत हो या दृढ़ता से सहमत हो? मतलब बिल्कुल आप इस चीज से एक एग्रेसिव रूप से आप इसको मानते हो कि ये बिल्कुल सही कहा गया है। तीसरा असहमत हो या चौथा बिल्कुल असहमत हो। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। एनसीएफ ने साफ तौर पे कहा है कि जो बच्चा फेल हो रहा है वो बच्चे की गलती की वजह से नहीं हो रहा, वो आसपास का जो आपका पूरा का पूरा माहौल है, आपका टीचर जो मैनेजमेंट है, आपका जो स्कूल मैनेजमेंट है, उसकी वजह से वो फेल हो रहा है। तो इसके रूप से एनसीएफ ने कहा है दृढ़ रूप से, यानी कि बिल्कुल स्ट्रांगली रूप से ये कहा जा सकता है कि जो बच्चा फेल होता है वो बच्चा अपने कारण नहीं, स्कूल के कारण होता है, स्कूल मैनेजमेंट के कारण होता है। ओके, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैक्षिक प्रौद्योगिकी को इस प्रकार या इस रूप से देखा जाना चाहिए। तो किस रूप से देखा जाना चाहिए? जो आपके शैक्षिक प्रतियोगिता होते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल जो आपके कंपटीशन होते हैं, प्रतिस्पर्धा होते हैं, उसको किस रूप से देखा जाना चाहिए? परिशिष्ट, विकल्प, ऊपर या ऊपर के दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही होगा वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, परिशिष्ट। अब ये परिशिष्ट को इंग्लिश में सप्लीमेंट कहा जाता है। एज ए ध्यान रखिएगा कि आजकल देखा होगा आपने हॉर्लिक्स हो गए या फिर आपका बॉर्नवीटा हो गया या फिर आपके अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्ट्स आते हैं, वो क्या है प्रोडक्ट्स? तो जो बच्चे आपने देखे होंगे खाने में आना नाकी करते हैं, सब्जी नहीं खाते या अलग-अलग प्रकार की चीजें नहीं खा पाते या खाने से मना कर देते हैं, तो उन बच्चों को एज ए सप्लीमेंट के रूप में दूसरी चीजें दी जाती हैं जो बच्चे की जो पौष्टिक आहार होता है उनको पूर्ण कर सके। ओके, जैसे कि for example day to day यानी कि जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे वुमेन में कैल्शियम की कमी होती है, तो उनको पूरा करने के लिए अलग अलग प्रकार के कैल्शियम प्रोडक्ट्स आते हैं, तो उनको लेते हैं। तो वो किस चीज का कार्य कर रही है? कैल्शियम को पूरा करने के लिए एज ए सप्लीमेंट के रूप में कार्य कर रही है। तो वैसे ही आपका शैक्षिक प्रतियोगिता होती है, जो कंपटीशन होती है, जो बच्चा पीछे रह जाता है, कुछ चीजें सीखने में रह जाता है, तो एज ए सप्लीमेंट के रूप में कार्य करके उसको वो पूर्ण करने की कोशिश करता है। ओके, तो परसिस्ट है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ 2005 अनुशासन करता है कि 25 से 40 प्रतिशत इस प्रकार के प्रश्न होने चाहिए। तो किस प्रकार के 25 से 40 प्रतिशत जो प्रश्न होने चाहिए वो किस प्रकार के होने चाहिए? लघु उत्तर प्रकार, दीर्घ उत्तर प्रकार, वस्तुनिष्ठ प्रकार या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा एनसीएफ 2005 ने यह कहा है कि 25 से 40 प्रतिशत जो क्वेश्चन होने चाहिए वो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होने चाहिए, मतलब लघु उत्तर प्रश्न होने चाहिए। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ अन्य पाठ्यक्रम क्षेत्र पर ध्यान आकर्षित करता है जैसे, तो एनसीएफ किस पाठ्यक्रम के ऊपर क्षेत्र के ऊपर ध्यान आकर्षित करता है? पहला कला और विरासत शिल्प शिक्षा, दूसरा शांति शिक्षा, तीसरा स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा, या चौथा उपयुक्त सभी। तो ये तो पॉइंट आपका अभी अभी मैंने जब करवा रहा था उसमें आपका आया भी था कि जो आपका टीचर यानी कि जो एनसीएफ है वो केवल ये नहीं कहता जो आपका पाठ्य पुस्तक है पाठ्यचर्या वो केवल पाठ्यक्रम केंद्रित ही हो, उसको विस्तारित रूप से देना चाहिए। बच्चे को कला भी सिखानी चाहिए, डांस भी सिखाना चाहिए, संगीत भी सिखाना चाहिए, अलग अलग प्रकार से शारीरिक शिक्षा भी देनी चाहिए। वो सारी की सारी शिक्षा जो है वो एनसीएफ कहता है। इसलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, उपयुक्त सभी। ये सारी की सारी शिक्षा जो है वो एनसीएफ के पाठ्यक्रम के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, उन्होंने इनको अंदर अपने इन्वॉल्व करा है। ओके, तो ये थे आपके पूरा का पूरा थियोरेटिकल पोर्शन और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बाकी मैंने आपको बोला इससे पहले वाले अगर आपने चैप्टर नहीं देखे हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उनको देख सकते हो। और साथ ही साथ में अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगा, अगर आप उसको परचेस करना चाहते हो तो मैंने आपको नंबर बताया है, उस नंबर पर जाकर आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए, हमारी टीम आपको रिप्लाई कर देगी। ओके, तो ये था दोस्तों आज का हमारा पूरा का पूरा नेक्स्ट टॉपिक एनसीएफ 2005। बाकी अब ऐसी रेगुलरली क्लासेस चलेंगी, जल्दी आपको एक नया टाइम टेबल देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ में इसको लाइक करना ना भूलिएगा। ओके, वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप सभी के कमेंटों को जरूर रीड आउट करता हूं। ओके, अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।